Hello everyone, welcome my YouTube channel. दोस्तों, अगर आप लोग railway ALP के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होने वाली है। इस वीडियो में हम बात करेंगे railway ALP सीबीटी वन की आपकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, कौन सी बुक आपको पढ़ना चाहिए जिससे आपका ये एग्जाम 100% निकल जाएगा। तो इस वीडियो में इसी के बारे में मैं आपको बताऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं एग्जाम पैटर्न को लेकर। आपको अगर एग्जाम पैटर्न पता है तो अच्छी बात है, जिन लोगों को नहीं पता तो उन्हें सबसे पहले एग्जाम पैटर्न को ध्यान रखना है। जैसा कि आप सबको पता है, मैथमेटिक्स यानी मैथ के 20 क्वेश्चन आना है, जनरल इंटेलिजेंस एंड यानी कि रीजनिंग के आपको 25 क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं, जनरल साइंस के आपको 20 क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं, वहीं जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के 10 क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाले हैं। टोटल आपको 75 क्वेश्चन सीबीटी वन में देखने को मिलने वाले हैं और टाइम आपको एक घंटे का इसमें मिलने वाला है। तो जिन लोगों का एग्जाम पैटर्न नहीं पता तो उन्हें ध्यान रखना है। जो लोग अभी से तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं, जिन लोगों ने अभी तैयारी स्टार्ट नहीं की है तो वो इस वीडियो को गाइडेंस मानकर तैयारी कर सकते हैं और अपने सीबीटी वन एग्जाम को आसानी से क्लियर कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी बताऊंगा जो मैंने खुद अप्लाई करी है। 2018 में जब मैंने ये एग्जाम दिया था तो मैंने किस तरीके से तैयारी करी थी वही आपको सब इसमें बताने वाला हूँ। तो आपको पता है ये चार सब्जेक्ट आपको पढ़ना है, तो सब्जेक्ट वाइज हम लेके चलते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं मैथ की। दोस्तों, मैथ में बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन लोगों ने तैयारी बहुत पहले से करते आते होंगे और मैथ के उनके सारे कॉन्सेप्ट अच्छे होंगे, तो उन्हें कोई भी बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। वो डायरेक्ट क्या करेंगे, डायरेक्ट उन्हें प्रैक्टिस स्टार्ट कर देना है। तो प्रैक्टिस के लिए मैं आपको एक बुक बताता हूँ, ये यूथ पब्लिकेशन की बुक है जिसमें आपको 16,706 क्वेश्चन दे रखे हैं। अब ऐसा नहीं है कि यही बुक आप ले सकते हैं, अगर आप चाहें तो कोई दूसरे पब्लिकेशन की भी बुक ले सकते हैं जिसमें ये प्रीवियस ईयर के railway के मैथ के क्वेश्चन दे रखे हैं। तो ये 16,706 क्वेश्चन है, मान सकते हैं अगर आप स्टार्ट करें 200 क्वेश्चन डेली करने की कोशिश करें। अब केवल वही इंसान इसको कर पाएगा, वही स्टूडेंट इसको कर पाएगा जिन लोगों के कॉन्सेप्ट अच्छे हैं। और जिन लोगों के कॉन्सेप्ट अच्छे नहीं है, सबसे पहले आपको कोई भी बुक एक परचेज करना है, या आपके पास कोई बुक होगी या यूट्यूब की हेल्प ले सकते हैं या कोई पेड कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं जिससे आपके मैथ के कॉन्सेप्ट अच्छे हो जाएंगे, तो ही इससे प्रैक्टिस स्टार्ट करना है। और जिन लोगों की पहले से तैयारी है मैथ में और उन्हें प्रैक्टिस करना है तो इस बुक को लेकर स्टार्ट हो जाना है। यानी दो सौ क्वेश्चन आप डेली करेंगे, धीरे धीरे आप क्वेश्चन का लेवल बढ़ाते रहेंगे और तीन सौ क्वेश्चन तक आप दिन में करेंगे। चार से पाँच घंटा आपको मैथ पर ध्यान देना है, क्योंकि बीस क्वेश्चन का सवाल है। अगर आप इस बुक से तैयारी करते हैं तो उम्मीद करता हूं बीस क्वेश्चन आना है तो अठारह क्वेश्चन आपके आसानी से बन सकते हैं। हो सकता है एक दो क्वेश्चन आपसे गलत हो जाएं, क्योंकि आपको एक पता लग पाएगा कि किस तरीके के railway क्वेश्चन पूछता है। अच्छा, एक बात आपको और बताऊं, जो लोग ऑफलाइन तैयारी करते हैं और जो किताब से प्रैक्टिस करते हैं तो उन्हें बहुत एक चीज़ बता देता हूं जिन्हें आपको किसी भी एक कह सकते हैं किसी भी एग्जाम या किसी भी टॉपिक में आपकी हेल्प करेगी। ये आपकी बुक होती है, इस तरीके से आपको ये दो क्वेश्चन लिखे हुए, दो लाइनें में क्वेश्चन दिए होते हैं। मान लो ये कोई क्वेश्चन दे रखा है और ये इसका सॉल्यूशन दे रखा है। अगर इस तरीके की यूथ की बुक की बात कर रहा हूँ तो इसमें तो इसी तरीके से दे रखा है, हो सकता है दूसरी बुक में और दूसरे तरीके से दे रखा हो। अब ये क्वेश्चन है, ये इसका सॉल्यूशन है, तो आपको क्या रखना है, सबसे पहले यहाँ पर एक कागज़ का टुकड़ा लेके चलना है। कागज़ का टुकड़ा ले लें, आप पेपर ले लें, पेपर यहाँ पर आप चिपका दें, चिपका के दें, आप लेके साथ में चलें। पहले आपको क्वेश्चन पढ़ना है और ये इसका सॉल्यूशन ढके रहना है। अब ऐसा नहीं आपने एक बार क्वेश्चन पढ़ा, आपसे नहीं हुआ सॉल्व, तुरंत आपने यहाँ से देखना स्टार्ट कर दिया, ऐसा बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। सबसे पहले आपको अपनी जी जान लगा देना, पूरी तरीके से कोशिश करते रहना है कि आपका से ये क्वेश्चन हो रहा है, नहीं हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है। पहले पूरी तरीके से जितनी आपकी कोशिश हो सकती है सारी कोशिश कर लें, उसके बाद इस टुकड़े को हटाएँ, तब देखें इसका सॉल्यूशन। अदरवाइज आपकी प्रैक्टिस अच्छे से नहीं हो पाएगी। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, एक बार क्वेश्चन में अटके तुरंत उसका सॉल्यूशन देख लेते हैं, जिस वजह से उनका मामला गड़बड़ हो जाता है और एग्जाम में भी वह यही करते हैं। उन थोड़ी देर ट्राई करते हैं, फिर उसके बाद वो हार खा के दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं, फिर दूसरा भी नहीं होता है, फिर तीसरा भी नहीं होता है, इस वजह से उनका सिलेक्शन रुक जाता है। तो आपको यही स्ट्रेटजी फॉलो करना है, चाहे आप मैथ हो, रीजनिंग हो, जीके हो, इस तरीके से आपको ये प्रैक्टिस करना है। आपको ये पेपर यहाँ पर रख के चलना है सॉल्यूशन पर, और पहले कोशिश करना है, अपने आप ट्राई करना है, और उसके बाद जब नहीं हो पा रहा तो ही आपको देखना है। पूरी तरीके से कोशिश करते रहना है। जब आपको लगे कि हाँ नहीं होगा तभी आपको आगे बढ़ना है। तो मैथ की प्रैक्टिस इस तरीके से आपको करना है, और जिन लोगों कॉन्सेप्ट अच्छे नहीं है तो वो वीडियो कह सकते हैं, यूट्यूब की वीडियो देख सकते हैं या किसी का पेड कोर्स ले सकते हैं, तो वहाँ से आपको हेल्प ले लेना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जीए यानी जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर की। दोस्तों करंट अफेयर के लिए आपको करंट अफेयर ही पढ़ना है। दस क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाले, दस क्वेश्चन में मान सकते हैं आठ क्वेश्चन आपके करंट अफेयर के आना है, दो क्वेश्चन आपको जीके के आना है। अब जीके के लिए आपको कोई भी बुक नहीं पढ़ना है, मेरा कहना मानेंगे तो आप फायदे में रहेंगे, अदरवाइज आपको पर घाटा उठाना पड़ सकता है। जीके के लिए आपको ना लूसेंट पढ़ना है, ना कोई और बुक नहीं पढ़ना है, आपको जीके से मतलब ही नहीं रखना। आप ये सोचें कि दो क्वेश्चन हमें चाहिए ही नहीं, दो क्वेश्चन के चक्कर में आपको कह सकते हैं बहुत नुकसान हो सकता है। आपको करंट अफेयर पर ध्यान देना है। करंट अफेयर में भी चुनिंदा टॉपिक है, जब railway का एग्जाम होगा तो आपको बता दूंगा किस तरीके के टॉपिक है और, और उन क्वेश्चन की उनकी प्रैक्टिस भी करा दूंगा अपने चैनल पर, जिससे आपकी क्या होगा बहुत ज़्यादा हेल्प हो पाएगी। तो आपको एक बुक बता देता हूँ, एडुटेरिया की बुक आती है, आप इस बुक को परचेस कर लें। और अभी हो सकता है ये नया वर्जन इनका आने वाला हो तो थोड़ा सा वेट कर लें। और ऐसा नहीं है कि यही बुक है, और दूसरी बुक भी बता देता हूँ, अगर बाई चांस ये नहीं आती तो आपको ये अरविंद, अरविंद पब्लिकेशन की बुक ले लेना है। इन दोनों में से एक बुक ले लेना है, पूरी बिल्कुल स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बढ़िया तरीके से आपको कवर कर लेना है। तो आप मान सकते हैं ये आठ क्वेश्चन में से आप छः से सात क्वेश्चन आपके आसानी से इसी में से आ जाएंगे। और जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो हम आपको अपने यूट्यूब चैनल पर ही करा दूंगा। तो यहाँ तक आपकी बात, आपको मेरी बात समझ में आई होगी। दोस्तों उससे पहले आपको एक बात और बता दूं, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग UP triple S C BPO exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं और टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाह रहे हैं तो मात्र निन्यानवे रुपये में हमारे एप्लीकेशन पर इसकी टेस्ट सीरीज आ चुकी है, जिसमें आपको दस से ज़्यादा टेस्ट मिलने वाले हैं। छः टेस्ट ऑलरेडी हम करा चुके हैं और इसी तरीके से और भी टेस्ट कराएंगे, तो आप उसके डेमो देख सकते हैं किस तरीके से हैं। और बहुत ही अच्छा पैटर्न, न्यू पैटर्न पर और बहुत ही अच्छे क्वेश्चन कह सकते हैं जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन आ सकते हैं, उसी अपने आप डिजाइन कर रहा हूं, तो उसको एक बार आप जरूर चेक करें, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। मात्र निन्यानवे रुपये में है और दस से ज़्यादा मिलेंगे टेस्ट आपको। जब तक आपका एग्जाम होगा मान सकते हैं पंद्रह टेस्ट आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे।
अब नेक्स्ट हम बात करते हैं रीजनिंग की। दोस्तों रीजनिंग में भी दो तरह के लोग हैं, एक तो रीजनिंग में जिन्हें कुछ रीजनिंग में कुछ पता ही नहीं है, दूसरे तरह के लोग ये हैं जिन्हें रीजनिंग पहले से पढ़ रखा है। तो एक वो है जिन्हें कुछ पता नहीं है, दूसरा क्या जिन लोगों ने पहले से पढ़ रखा है। जिन लोगों ने पहले से पढ़ रखा है उन्हें क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, बस उन्हें क्या करना है, डायरेक्ट इस वाली बुक से प्रैक्टिस कर लेना है। अगर आप चाहें तो दूसरी बुक भी ले सकते हैं, तो वो आपके लिए बहुत हेल्प करेगी। अब बात करते हैं पहले नंबर के लोग जिन्हें रीजनिंग में कुछ पता नहीं है, तो उन्हें क्या करना है, रीजनिंग के जो पीयूष बारसने सर की बुक आती है, इस बुक को आप चाहें तो ले सकता है, हो सकता है आपको कॉस्टली लगे तो आप ना लें। दूसरा तरीका भी मेरे पास है, दूसरा तरीका ये है, आपके इनके हैंड रिटन नोट्स आपको मिल जाएंगे ऑनलाइन, फ्री में मिलेंगे, आप डाउनलोड कर सकते हैं और उस नोट्स को अपनी कॉपी पर बहुत बेहतरीन तरीके से तैयारी कर लेना है। जब आपके कॉन्सेप्ट पूरी तरीके से क्लियर हो जाए तब आपको इस रीजनिंग की इस बुक पर आना है और प्रैक्टिस अच्छे से करना। अब ऐसा नहीं यूथ पब्लिकेशन की मैं एडवर्टाइज कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है यही बुक लें, आप चाहें तो दूसरी बुक ले सकते हैं जिसमें आपको रीजनिंग के जो प्रीवियस ईयर के railway के क्वेश्चन दे रखे हों। सोलह हज़ार एक सौ अस्सी क्वेश्चन है, उसी की तरीके से तैयारी करते रहना जिस तरीके से मैथ की तैयारी कर रही थी। दो सौ क्वेश्चन स्टार्टिंग में करना है और उसके बाद धीरे धीरे अपने क्वेश्चन बढ़ा देना है। तो इन दोनों पर आपको फोकस करना है। पच्चीस क्वेश्चन का सवाल है, पच्चीस में से आपको बीस क्वेश्चन हर हाल में सही करना है। इसके बीस क्वेश्चन है, पच्चीस क्वेश्चन का सवाल है रीजनिंग में, तो आपको बहुत अच्छी तरीके से इसमें ध्यान देने की ज़रूरत है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जनरल साइंस। दोस्तों जनरल साइंस में भी दो तरह का मामला है, एक तो बिल्कुल जिसमें नील बटे सन्नाटा है, एक दूसरा जो है थोड़ा बहुत हमने पढ़ रखा है। जिन लोगों ने थोड़ा बहुत पढ़ रखा है तो उन्हें क्या करना है, इस बुक से प्रैक्टिस कर देना है। लेकिन केवल प्रैक्टिस से काम इसमें नहीं चलने वाला, क्योंकि ये बुक तो मैं अपने चैनल पर करा ही रहा हूँ और पहले भी कराई थी और अब भी कराऊंगा, तो इसका टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब बात आती है दूसरे लोग जो जिन्हें कुछ नील बटे सन्नाटा है, उन्हें क्या करना है, उन्हें किसी भी एक यूट्यूब चैनल को पकड़ लेना है। मैं ही अपने चैनल पर कराऊंगा, उसकी बात बात में करता हूं, या फिर चाहें तो आपके पास कोई बुक हो तो बुक से भी पढ़ते रहना है। तो ये तो प्रैक्टिस की बात है, आगे मैं इसके बारे में थोड़ी सी और बात बता दूंगा। मेन चीज़ आपने सब कुछ पढ़ लेना है, उसके बाद आपको प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना है। ये प्रैक्टिस वैसे चल रही है आपकी, ये ऑफलाइन प्रैक्टिस है, ऑनलाइन प्रैक्टिस भी आपको करना है। ऑनलाइन प्रैक्टिस कैसे करना है, ऑनलाइन के लिए आपको कोई कह सकते हैं टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लेना। टेस्ट सीरीज आप कोई सी ले सकते हैं, ऐसा नहीं मैं किसी का नाम लूंगा तो आप कहेंगे कि एडवर्टाइज कर रहा हूँ, कोई भी जो भी अच्छी लगे, क्योंकि पेपर आपका ऑनलाइन होना है तो इसलिए आपको ऑनलाइन पर भी फोकस करते रहना है। अब बात करें हमारा चैनल आपके लिए क्या हेल्प करने वाला है, तो हमारा चैनल आपके लिए जनरल साइंस में जनरल साइंस में पूरी तरीके से हेल्प करने वाला है। एक तो आपको ये यूथ की बुक तो कराई जाएगी, उसके क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराई जा रहे हैं। दूसरा जो सबसे अच्छा हम आपके लिए काम करने जा रहे हैं, आपको पता है बीस क्वेश्चन आना है जनरल साइंस से, बीस क्वेश्चन मान सकते हैं, पाँच क्वेश्चन आपके किससे आ जाएंगे, बायोलॉजी से, पाँच चार मान लें, चार क्वेश्चन। अब आठ क्वेश्चन आपके हो गए फिजिक्स से, आठ हो गए केमिस्ट्री से, तो इसमें से सोलह क्वेश्चन है, मान सकते हैं दस क्वेश्चन के आपके न्यूमेरिकल आना ही आना है, यानी फिजिक्स और केमिस्ट्री के न्यूमेरिकल दस आना है। और, और ये ऐसे न्यूमेरिकल होंगे, थोड़ी सी अगर इंसान मेहनत कर लेगा तो दस के दस ठीक कर सकता है। तो इसके लिए मैं आपके सामने एक टेस्ट सीरीज, टेस्ट सीरीज नहीं सॉरी, एक, एक फ्री सीरीज है आपके लिए लेकर आ रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसमें मैं आपको केवल जनरल साइंस के फॉर्मूला कराऊंगा। फॉर्मूला जैसे मान लो आप, जैसे आपका टॉपिक है फिजिक्स का, एक टॉपिक ले लें, work power energy, work power energy, अब इसके मैं जितने भी फॉर्मूले हैं सारे फॉर्मूले आपको ड्राइव करके बताऊंगा, कहाँ से ये फॉर्मूला आया, कहाँ से फॉर्मूले से क्वेश्चन बन सकता है। इससे क्या होगा, उस टॉपिक से अगर क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा तो उम्मीद करूंगा कि आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। जैसे वर्क है, अब वर्क बराबर क्या होता है, एफ इंटू डी, यानी जो बल है और बल की दिशा में विस्थापन, और इसके साथ क्या होता है कॉस थीटा। अब इससे जो जो क्वेश्चन बन सकते हैं, मान सकते हैं एक में आपको कार्य निकालना होगा जिसमें आपको बल और दूरी दे रखे होगा, थीटा दे रखा होगा। इसी तरीके से बदल बदल के मैं आपको सारे कॉन्सेप्ट बताऊंगा जिससे आपको क्या होगा, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो पहले आपको फिजिक्स के जितने भी फॉर्मूला है सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बताता रहूँगा, उसी के साथ साथ आपको क्वेश्चन भी बताता रहूँगा किस तरीके के क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाले हैं, जिससे आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो पाएगी। तो आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब लास्ट में हम बात करते हैं कि आपका जो एक्सपेक्टेड सीबीटी वन का cut off कितना रह सकता है। दोस्तों आपके पचहत्तर क्वेश्चन आना है, पचहत्तर मार्क्स के आना है। तो मैं अगर आपको बताऊं बिल्कुल सेफ, सब किसी भी जोन, अभी मैंने आपके सामने जोन की बात नहीं करी कि कौन से जोन से है क्या है। अगर आप पचास प्लस नंबर ले आ रहे हैं, पचास प्लस नंबर ले आ रहे हैं तो आपको कोई सा भी जोन हो आपको नहीं रोकने वाला। ये जनरल कैटेगरी के लिए बात कर रहा हूँ, ओबीसी के लिए तो ये चालीस पैंतालीस तक आंकड़ा रहता है और अलग अलग जोन के लिए चालीस पैंतालीस रहता है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ जो हार्ड जोन है, कितना भी कठिन जोन है, अगर आप किसी भी जोन से आपने फॉर्म भरा है तो पचास प्लस मार्क्स आपके सीबीटी वन में आ रहे हैं, तो आपको कोई भी दुनिया की ताकत सीबीटी टू देने से नहीं रोक पाएगी। ये मेरा वादा है। इसी चैनल पर मिलूंगा, ऐसा नहीं है कि मेरा चैनल उठाव चूल्हा है दूसरे दिन को बंद हो जाएगा, तो मेरा चैनल ये चल रहा है जब तक यूट्यूब चला रहा है। लेकिन आपको मैं ये वादा करके बता रहा हूँ कि पचास प्लस आपके मार्क्स आएंगे तो आपको कोई भी नहीं रोक पाएगा। अब मैं जैसा कि मैंने बताया है कि आपके जो मैथ है, मैथ में से आपके पंद्रह क्वेश्चन अगर आप आसानी से कर लेना है, बाईस क्वेश्चन आप बीस बाईस क्वेश्चन आपके किससे आ जाएंगे, रीजनिंग से आ जाएंगे। जनरल साइंस में जो मैं भी तैयारी कराऊंगा तो पंद्रह क्वेश्चन आपके इससे आ जाएंगे और करंट अफेयर के आप आठ क्वेश्चन मान सकते हैं। तो पंद्रह आठ तीस, तीस तीस साठ, साठ मार्क्स आपके बहुत आसानी के साथ मेरे चैनल के थ्रू आ सकते हैं, जो मेरी स्ट्रेटजी है जो इसके थ्रू आ जाएंगे। क्योंकि जनरल साइंस की तैयारी कराने वाला हूँ, मैथ की नहीं कराऊंगा, मैथ की अपने आप करना, रीजनिंग की अपने आप करना है, लेकिन जनरल साइंस और करंट अफेयर की मैं आपको तैयारी करा दूंगा। साठ मार्क्स आपके आ जाएंगे तो आपको तो पता ही है आप पूरी तरीके से सेफ हैं। सीबीटी वन के एग्जाम जो मार्क्स हैं काउंट होना नहीं है। बाकी सीबीटी टू के लिए भी आपकी प्रिपरेशन कराएंगे और कह सकते हैं जो ट्रेड है ट्रेड के एग्जाम की तैयारी कराएंगे। इसके अलावा जो साइको का एग्जाम होगा उसके लिए भी पूरी तरीके से गाइड किया जाएगा। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय।